नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले हैं यूकेपीएससी का दोस्तों एक पेपर हुआ था 2021 में अगस्त में, उस पेपर को दोस्तों हम यहाँ पर देखने वाले हैं। इस पेपर में दोस्तों 200 क्वेश्चन पूछे गए थे, तो 200 क्वेश्चन दोस्तों इसमें हम देखेंगे। जो साइंस के हैं दोस्तों उसे हम नहीं देखेंगे, बाकी जो जीके हैं वो सब कुछ हम यहाँ पर देखने वाले हैं। करंट अफेयर भी दोस्तों पूछे जाते हैं यूकेपीएससी के एग्जाम में ज़्यादा, तो आपको दोस्तों लगभग हर एग्जाम में जैसे पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम है सबसे पहले, फिर पटवारी, फॉरेस्ट गार्ड, तो दोस्तों आप मान सकते हैं कि यहाँ भी छः से लेकर आठ क्वेश्चन तक करंट अफेयर भी आ सकते हैं, इसलिए आपको करंट अफेयर भी पढ़ लेना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, भारत में निम्नलिखित में से किस तिथि को प्रतिवर्ष खेल दिवस मनाया जाता है? दोस्तों उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, बिल्कुल याद रखिएगा, छपेगा एग्जाम में। बीस मार्च दोस्तों कौन सा दिवस मनाया जाता है? कमेंट बॉक्स में लिखिएगा जरूर। धौलावीरा हड़प्पा सभ्यता का दक्षिण केंद्र जिसे हाल ही में यूनेस्को विश्व विरासत साइट टैग प्राप्त हुआ है भारत के किस राज्य में? तो कुल मिला के दोस्तों आपको इतना याद रखना है कि जो धौलावीरा है हड़प्पा सभ्यता का जो केंद्र है दोस्तों, स्थल है, वो कहाँ है? गुजरात में। आपको सिर्फ इतना ही याद रखना है, एग्जाम में अगर बनेगा तो। अगला प्रश्न है, उस केंद्र शासित प्रदेश का नाम बताइए जो सौ प्रतिशत ऑर्गेनिक बन गया और जहां खेती में सिंथेटिक फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स का प्रयोग नहीं हो रहा। दोस्तों ये है लक्षद्वीप। अगला प्रश्न है, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों यूकेपीएससी जबरदस्त प्रश्नों को पूछता है, ये हो जाएगा लाला लाजपत राय, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, रिपीट होगा दोस्तों प्रश्न। Overdraft saving the Indian saver पुस्तक के लेखक दोस्तों उर्जित पटेल, ये आपको याद रखना है। भारत में कौन सी सेज सिटी पहली हरित सेज बनी है? दोस्तों ये कांडला गुजरात वाली। अगला प्रश्न है, टोक्यो ओलंपिक में भारत ने कितने कांस्य पदक जीते? दोस्तों चार जीते थे। अगला प्रश्न है, उस फिल्म का नाम बताएं जिसने कांस फिल्म उत्सव में हाल ही में पॉल डीआर जीता था। दोस्तों टाइटने था, ये आपको याद रखना है। महसू, दांगली और झाली जैसे लोक नृत्य दोस्तों हिमाचल प्रदेश के हैं, झाली भी आ सकता है, महसू दोस्तों लोक नृत्य भी आपको पढ़ लेने हैं। नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक में किस इवेंट में भारत का एकमात्र स्वर्ण पदक जीता? तो नीरज चोपड़ा दोस्तों इनका संबंध भाला फेंक जेवलिन थ्रो से है। भाला फेंक दिवस दोस्तों सात अगस्त को मनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना, एग्जाम बन सकता है। निम्नलिखित में से किस राज्य ने भारत की पुरुष हॉकी टीम एवं महिला हॉकी टीम को प्रायोजित किया था? दोस्तों उड़ीसा में हुआ था। अगला प्रश्न है, भारत में वर्ष 2021 में किस दिन को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाया गया 14 अगस्त 2021 को। बिल्कुल दोस्तों आपको याद रखना है। स्टार्टअप डे दोस्तों कब मनाया जाता है ये आप बताइए कमेंट बॉक्स में। स्टार्टअप डे ये भी दोस्तों नया है। विभाजन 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 नहीं विभाजन विभीषिका दिवस दोस्तों ये चौदह अगस्त है। और स्टार्टअप डे कब मनाया जाता है दोस्तों ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। ये भी दोस्तों बिल्कुल नया दिवस है। बाकी पराक्रम दिवस दोस्तों तेईस जनवरी को है, सुभाष चंद्र बोस का बर्थडे, ये आपको याद रखना है। पराक्रम दिवस ये भी आ सकता है। अगला प्रश्न है, कौन सी समिति पंचायती राज से संबंधित नहीं है? बलवंत राय मेहता उन्नीस सौ सत्तावन बिल्कुल है दोस्तों, अशोक मेहता उन्नीस सौ सत्तर ये भी है, जी वी के आर वी राव दोस्तों ये भी है। तो इसका सही उत्तर जाएगा दोस्तों संतानम समिति नहीं है, तो इसका सही उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे पुराना अणुशक्ति स्टेशन कौन सा है दोस्तों? तारापुर है। अगला है, किन्हें भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर के रूप में पुनः नियुक्त किया गया? शक्तिकांत दास, बिल्कुल नाम आपको याद रखना है। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश किस स्थान पर दिया था दोस्तों? सारनाथ में दिया था। कलिंग के शासक खारवेल की उपलब्धियों का विवरण किस शिलालेख में मिलता है? तो हाथी गुम्फा अभिलेख में मिलता है, लूसेंट में आपने पढ़ा होगा। कथा सरित सागर का लेखक कौन है दोस्तों? ये सोमदेव है, याद रखिएगा। कौन सी पुस्तक अमीर खुसरो द्वारा नहीं लिखी गई है? नूह सिपियर लिखी गई है, देवल रानी खिज्र खान लिखी गई है, तो खजाइन उल फुतू दोस्तों ये भी है, इसका सही उत्तर जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अकबर का मकबरा दोस्तों ये कहाँ है? सिकंदरा में है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। शेरशाह सूरी का मकबरा दोस्तों कहाँ है? शेरशाह सूरी का मकबरा ये सासाराम बिहार में है, ये भी याद रखिएगा, एग्जाम में आ सकता है। बक्सर युद्ध में ईस्ट इंडिया कंपनी की ए, सेना का सेनापति था दोस्तों ये था हेक्टर मुनरो, ये आपको याद रखना है। दास कैपिटल के लेखक कौन है दोस्तों? कार्ल मार्क्स ने अठारह सौ सड़सठ में दोस्तों लिखी गई थी, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, याद रखेगा। बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने कराया था? अकबर ने कराया था, अक्कू बाबा ने। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, हिटलर दोस्तों नाजीवाद बिल्कुल सही है, मुसोलिनी फांसीवाद और लेनिन साम्यवाद ये भी बिल्कुल सही है। इसका सही उत्तर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी। गोल गुंबज कहाँ है दोस्तों? ये बीजापुर में है, गोल गुंबज बीजापुर में, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, रिपीट होने वाला प्रश्न है दोस्तों, ये बार बार एग्जाम में आता है। गोल गुंबज कहाँ है? बीजापुर में, याद रखिएगा। थॉमस मुनरो किस क्षेत्र में अपने कार्य के लिए जाने जाते हैं? भूमि बंदोबस्त, बिल्कुल याद रखिएगा, थॉमस मुनरो भूमि बंदोबस्त। इनमें से दोस्तों आपको बताना है सबसे पहले कौन आया, तो सबसे पहले दोस्तों क्रिप्स मिशन 1927 दोस्तों 1928 में भारत आया था, सबसे पहले ये आएगा। इसके बाद वेवल योजना, फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मंत्रिमंडली, फिर अंतिम सरकार का गठन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बास्तील का पतन किस देश की क्रांति संबंधित दोस्तों? फ्रांस, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा बास्तील का पतन। इंग्लैंड में रक्तहीन क्रांति अथवा गौरवमयी क्रांति किस वर्ष हुई थी? तो सोलह सौ अठासी, याद रखिएगा, बिल्कुल एग्जाम में छपेगा। किसने इटली के एकीकरण में योगदान नहीं दिया? मेजनी ने दिया था, कावूर ने दिया था, गैरीबाल्डी। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों मेटरनिक, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, रिपीट हो सकता है।
रोमनोव वंश का संबंध किस देश से दोस्तों? रूस से है। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात शांति सम्मेलन किस स्थान पर हुआ था? पेरिस में हुआ था, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। वाटरलू का युद्ध किस वर्ष हुआ था दोस्तों? सीधे आपको याद रखने हैं, रिवीजन आपको यहाँ पर करना है। जो भी दोस्तों पुराने पेपर हुए हैं उनमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, लगभग दोस्तों जैसे पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम हुआ सबसे पहले आप मान सकते हैं दोस्तों आज तक जितने भी पेपर पहले हो रखे हैं 10 से 15 क्वेश्चन दोस्तों सीधे सीधे या थोड़ा ऊपर नीचे दोस्तों इस लगभग इतना मान सकते हैं कि इतने क्वेश्चन रिपीट होते हैं, सभी एग्जामों में होते हैं, चाहे यूके ट्रिपल एस सी पहले तक पेपर कराता था, अब UKPSC यहाँ भी दोस्तों होते हैं। इतना आपको दोस्तों आपको एक एक नंबर अपना बढ़ाना है कैसे भी करके, एक एक नंबर से ही दोस्तों आप तभी पहुंचेंगे सत्तर, पिछहत्तर, बहत्तर, छिहत्तर, अठहत्तर, अस्सी, तभी दोस्तों आप एक एक नंबर एक एक सीढ़ी करके दोस्तों एक एक नंबर करके आप बढ़ेंगे आगे। और एक नंबर भी दोस्तों आखिरी का बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, शुरुआत का एक नंबर कुछ भी नहीं है। और मेरिट में दोस्तों जहाँ पर मेरिट लग रही होती है इतने पर रुक रही है, माना छिहत्तर पर रुक रही है, बहत्तर पर रुक रही है, सत्तर पर रुक रही है, पैंसठ पर रुक रही है, जहाँ पर भी दोस्तों वहाँ पर एक जीरो पॉइंट टू फाइव और इतना भी दोस्तों बहुत होता है, बहुत। तो एक एक नंबर आपको अपना बढ़ाना है, जो जो टॉपिक आपने नहीं पढ़े हैं उन्हें आपको इस बीच पढ़ना है। बाकी प्रैक्टिस दोस्तों मैं आपको हर रोज़ इस तरह से कराते रहता हूँ यूट्यूब पर भी वैसे भी। वाटरलू का युद्ध दोस्तों 1815 में नादिर शाह ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया? सत्रह सौ उनतालीस, सत्रह सौ उनतालीस बिल्कुल मुहजबानी याद रखिए। सकलोत्तर पथनाथ के नाम से किसे जाना जाता है? हर्षवर्धन को। दोस्तों रिपीट होता है प्रश्न बार बार। गौतमी पुत्र दोस्तों ये भी बहुत ज्यादा रिपीट होता है प्रश्न। गौतमी पुत्र सातकर्णी किस वंश से संबंधित था? सातवाहन वंश, बिल्कुल दोस्तों याद रखेगा, रिपीट होगा ये प्रश्न। जूनागढ़ अभिलेख रुद्रदामन का है। लूसेंट में दोस्तों शुरुआत में आपको ये मिल जाएगा, तो जरूर से अपना रिवीजन कर लीजिएगा जिन्होंने नहीं किया है। जूनागढ़ अभिलेख रुद्रदामन का है, धौली अभिलेख अशोक, प्रयाग प्रशस्ति हरिकेण तो हरिसेन दोस्तों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, किसकी हत्या करके पुष्यमित्र शुंग ने शुंग वंश की हत्या की थी? तो बृहद्रथ, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, बृहद्रथ की की थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, लगभग हम इसमें 200 प्रश्न तक जाएंगे, इसलिए जल्दी जल्दी हम यहाँ पर चल रहे हैं। कौन सा युग में सुमेलित है? अब देखिए दोस्तों, पानीपत का द्वितीय युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में नहीं हुआ था, पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था, तो ये गलत है। यहाँ पर पानीपत का दूसरा युद्ध दोस्तों पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था, तो यहाँ पर सही हो जाएगा यहाँ पर चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानबे में, तो ये आपको याद रखना है। पानीपत का प्रथम युद्ध दोस्तों ये हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस में। अगला प्रश्न है, फैजंडा नाम से जाना जाता है दोस्तों ये कौवे के बागान, बार बार रिपीट होने वाला प्रश्न है। डार्लिंग दोस्तों क्या है? एक नदी है। अगला प्रश्न है, कौन सी उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों की विशेषता है? तो साल भर वर्षा इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, चीन की सबसे लंबी नदी दोस्तों ये हो जाएगी Yangtze, Yangtze Kiang, option number A होगा इसका सही उत्तर। लैंड ऑफ थंडरबोल्ट कहा जाता है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों, भूटान को कहा जाता है, रिपीट हो सकता है। लैंड ऑफ थंडरबोल्ट दोस्तों कहा जाता है भूटान को। जापान का सुदूर उत्तरी द्वीप स्थित दोस्तों ये है होक्काइडो, ये क्यूशू, शिकोकू, होन्शू और होक्काइडो दोस्तों ये सभी के सभी जापान के द्वीप हैं, चार प्रमुख, तो ये हो जाएगा होक्काइडो, याद रखेगा।
दक्षिणी गोलार्ध में वायु के बाईं ओर मुड़ने, मुड़ने का कारण दोस्तों यह है पृथ्वी का घूर्णन। पृथ्वी का निकटतम ग्रह सूर्य है, बिल्कुल याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, एशिया महाद्वीप से बाहर विश्व में सर्वोच्च पर्वत शिखर दोस्तों यह है माउंट एकांगुआ, तो याद रखिएगा दोस्तों माउंट एकांगुआ। दोस्तों 10 मिनट में हमने 50 क्वेश्चन कर लिए हैं, तो इसी तरह से हम जल्दी चल रहे हैं, 200 क्वेश्चन तक जल्दी हम देख लेंगे। विश्व में सर्वोच्च जलप्रपात दोस्तों यह है एंजल जलप्रपात, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में फिर से रिपीट हो सकता है। विश्व में सर्वोच्च जलप्रपात दोस्तों ये एंजल जलप्रपात है। अगला प्रश्न है, यूरोप में उत्तरी सागर का मत्स्य खेड़ क्षेत्र जाना जाता है डोगर किनारा, तो याद रखेगा डोगर किनारा। सांबर झील दोस्तों ये राजस्थान में है। गांधी सागर बाद दोस्तों चंबल परियोजना, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, बार बार रिपीट होने वाला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी सबसे अधिक उपजाऊ है? दोस्तों जलोढ़ मिट्टी है, याद रखिएगा, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, बार बार रिपीट होता है प्रश्न। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित राज्य दोस्तों ये लक्षद्वीप है, याद रखिएगा। भारत की पहली बुलेट ट्रेन परियोजना निर्माणाधीन है दोस्तों मुंबई व साबरमती अहमदाबाद के बीच, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। भारत में निम्नलिखित में से कौन सी प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला है? बार बार रिपीट होता है दोस्तों, अरावली राजस्थान में, याद रखिएगा। कौन सा पेट्रोलियम प्रयोगशाला नहीं है? जामनगर गुजरात में सबसे बड़ी, डिगबोई असम, बरौनी असम दोस्तों ये सभी हैं। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी जमशेदपुर। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जनसंख्या घनत्व दोस्तों यह है तीन सौ बयासी वर्ग किलोमीटर, तो ये आपको याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है उत्तराखंड का 189। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश में कैमूर कैमोर नामक सुप्रसिद्ध स्थान सुप्रसिद्ध है दोस्तों, यह सीमेंट उद्योग के लिए मिल जाएगा आपको लूसेंट में। अगला प्रश्न है, सापुतारा पर्वतीय पर्यटन स्थल स्थित है दोस्तों, ये गुजरात में है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, रिपीट होगा। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों ये कर्नाटक में है, याद रखिएगा, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। भारत सरकार अधिनियम 1935 प्रमुखतः आधारित था नेहरू समिति की रिपोर्ट में की गई अनुशंसा पर, बिल्कुल सही है। साइमन कमीशन की अनुशंसाओं पर, तीनों गोलमेज सम्मेलन के विचार विमर्श पर, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, किस चार्टर को वह जीवाणु कहा जाता है जिससे पश्चातवर्ती सभी एंग्लो इंडियंस संहिताएं विकसित हुई? तो चार्टर ऑफ सोलह सौ को, तो ये आपको याद रखना है। किस वर्ष मद्रास एजेंसी को प्रेसिडेंसी का दर्जा दिया गया? सोलह सौ पैंसठ में, याद रखेगा। भारत में प्रथम मेयर न्यायालय की स्थापना सोलह सौ सतासी में दोस्तों, पहला नगर निगम बना था मद्रास में। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस कानून का प्रावधान था कि भारतीयों को ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत नौकरियों से प्रतिबंधित नहीं करना चाहिए? चार्टर एक्ट 1833, याद रखिएगा दोस्तों। अगला प्रश्न है, भारत के लिए केंद्र तथा प्रांतों के मध्य विधायी शक्तियों को विभाजित करने वाला संघीय ढांचा सर्वप्रथम इसके द्वारा अंगीकृत किया गया था भारत शासन अधिनियम 1935। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है दोस्तों ये भारत शासन अधिनियम 1935। पृथक निर्वाचक मंडलों की व्यवस्था को भारत में प्रथम बार लागू किया गया, बार बार रिपीट होने वाला प्रश्न है, वर्ष 1909 के अधिनियम के द्वारा।
अगला प्रश्न है, वर्ष 1945 की वावेल योजना का मुख्य घोषित उद्देश्य था तो भारत के सभी प्रमुख समुदायों को प्रतिनिधित्व देना, बिल्कुल याद रखेगा। एक अगस्त सोलह सौ बहत्तर की घोषणा ने पूर्णतया खत्म कर दिया पुर्तगीज विधियों को। अगला प्रश्न है, मुगल बादशाह शाह आलम ने बंगाल, बिहार और उड़ीसा का दीवानी ईस्ट इंडिया अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी को सालाना नियमित रुपयों के बदले में दिया था 26 लाख, याद रखिएगा। लॉर्ड कॉर्नवालिस की न्यायिक योजना के अंतर्गत कोर्ट ऑफ सर्किट की स्थापना की गई न्यायिक योजना 1790 में। भारत का प्रथम विधि आयोग गठित हुआ था चार्टर एक्ट 1833 के द्वारा 34 में। अगला प्रश्न है, आरंभ में भारत में स्थापित किए गए उच्च न्यायालय दोस्तों मद्रास, बंबई, कोलकाता बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बार बार रिपीट होता है। भारतीय प्रथम विधि आयोग का अध्यक्ष कौन था दोस्तों? मैकाले था। अगला प्रश्न है, भारत का द्वितीय विधि आयोग किस अधिनियम के तहत नियुक्त किया गया? अधिनियम उन्नीस सौ, सॉरी, अठारह सौ तिरपन के द्वारा, अठारह सौ तिरपन के द्वारा। तो दोस्तों हम जल्दी जल्दी यहाँ पर चल रहे हैं, रिवीजन आपको करना है, बाकी उत्तर यहाँ पर ठीक हैं, जल्दी से आपको रिवीजन कर लेना है। क्या पता इनमें से अगर कोई प्रश्न आ जाएगा तो आपको दोस्तों बहुत ज़्यादा हेल्प वहाँ पर मिलेगी। स्वतंत्र भारत के संविधान का निर्माण करने हेतु संविधान निर्मात्री सभा गठित हुई थी 1946 में, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। किस कमीशन ने प्रांतों में दोहरी शासन पद्धति को समाप्त करने के लिए सिफारिश की थी? तो ये आपको याद रखना है साइमन आयोग ने। अगला प्रश्न है, ऑडी ऑल्टेरम पार्टेम लैटिन वाक्यांश का अर्थ है दूसरे पक्ष को सुनो। दोस्तों खैर फिलहाल ये आपके एग्जाम में नहीं आएगा। अगला प्रश्न है, भारत का संविधान सर्वप्रथम संशोधन किया गया उन्नीस सौ इक्यावन में दोस्तों, नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। हेबियस कार्पस का अर्थ है दोस्तों व्यक्ति को सशरीर प्रस्तुत करना, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। सतत विकास संकल्पना दोस्तों ये पर्यावरण विधि की है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। विधि का शासन का दोस्तों अर्थ है कि विधि के समक्ष सभी व्यक्ति समान है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, किसी दूसरे व्यक्ति की संपत्ति में अनाधिकृत प्रवेश करना कहलाता है अतिचार। अतिचार। मूल अधिकारों को लागू करने के लिए न्यायालय द्वारा निर्गत किया जाता है याचिका, बिल्कुल आसान है, याद रखिएगा। भारतीय संविधान के किस भाग में मूल अधिकार, दोस्तों भाग भी आपको जरूर से देख लेना है, तो भाग तीन में है मूल अधिकार, भाग चार में डीपीएसपी। राष्ट्रीय विधि दिवस दोस्तों ये मनाया जाता है छब्बीस नवंबर को, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण, रिपीट होगा। बाल श्रम निषेध और विनि-, विनियम अधिनियम अधिनियमित किया गया उन्नीस सौ छियासी में दोस्तों, कई बार हम इसे देख चुके हैं। अगला प्रश्न है, किसी न्यायालय के निर्णय आदेश की अवज्ञा कहलाता है दोस्तों न्यायालय की अवमानना, तो यही होगा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए दोस्तों उत्तराखंड के कितने मतलब आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल फूल जैसे प्रश्न है, लट्टू प्रश्न है। देखिए यहाँ पर बाराही मंदिर में लगने वाला देवी धुरा मेला रक्षाबंधन के दिन। दोस्तों इसमें आपको अगर आसान क्वेश्चन आते हैं वहां पर एग्जाम में तो ज़्यादा आपको खुश नहीं होना है, क्या पता फिर एक आध क्वेश्चन ऊपर नीचे लग गया तो फिर आपके साथ दिक्कत हो सकती है, क्योंकि फिर आसान क्वेश्चन है, सभी वहाँ पर सही करेंगे, आप गलती कर देंगे तो फिर आप दोस्तों एक रैंक के नीचे चले जाएंगे, एक रैंक के नहीं फिर वो हज़ारों में एक हज़ार में आप नीचे चले जाएंगे अगर सभी लोग सही कर रहे हैं तो ज़्यादातर लोग।
तो ऐसा आपको नहीं करना है, ज़्यादा खुश भी नहीं होना है, प्रश्न आ रहे हैं तो पहले आप पेपर आपको अच्छे से बिल्कुल आ रहा है तो जैसे एक उंगली दोस्तों आपको अपनी आंसर शीट पर रखनी है जहाँ पर जिसको आप गोला करेंगे, जैसे 94 है, और एक उंगली दोस्तों आपको अपने यहाँ पर रखना है पेपर में कि पेपर में कौन सा नंबर है, बाकी वहाँ पर आंसर शीट पर ए है, बी है, सी है, जो आपको टिक कर रहे हैं, गोला भर रहे हैं, वही आपको टिक करना है दोस्तों, क्योंकि ये ऑफलाइन पेपर आपका, ऑनलाइन में तो माउस से आपको टिक करना होगा। तो वीर चंद्र सिंह गढ़वाली प्रसिद्ध पेशावर कांड के लिए दोस्तों पेशावर कांड हुआ था तेईस अप्रैल उन्नीस सौ तीस को, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तराखंड में औसत जोत का आकार है तो जीरो दशमलव नौ नौ। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार उत्तराखंड के किन जिलों में नकारात्मक ऋणात्मक जनसंख्या वृद्धि रही? पौड़ी गढ़वाल, गढ़वाल का मतलब दोस्तों पौड़ी गढ़वाल है और अल्मोड़ा। उत्तराखंड राज्य का आठवां नगर निगम दोस्तों कोटद्वार, नौवां श्रीनगर। ब्रिटिश गढ़वाल गजेटियर पुस्तक के लेखक एच जी वाल्टन, बिल्कुल छपेगा। रामनगर विधानसभा क्षेत्र का भाग है दोस्तों नैनीताल में आता है, नैनीताल में संसदीय क्षेत्र का। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य का सुदूर पूर्वी जनपद पिथौरागढ़ है। उत्तराखंड में सार पद्धति दोस्तों ये हो जाएगा फसल चक्र प्रणाली से, जैसे असौज लगता है ना उसमें सार जो पलटा लगाते हैं, मतलब जो और लोग आते हैं काम करने के लिए, वही है यहाँ पर। इसका सूत्र हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। कुम गोरखों ने कुमाऊं पर अधिकार कब कर लिया? 1790 से लेकर दोस्तों 1815 तक, यानी कि 25 वर्ष रहे थे। अगला प्रश्न दोस्तों बिल्कुल आसान है, देखिए यहाँ पर सतोपंथ से अलकनंदा निकलती है, खतलिंग ग्लेशियर से दोस्तों भिलंगना निकलती है, चौराबाड़ी मंदाकिनी, मिलम बजगा गौरी गंगा। तो ये आपको याद रखना है, किसी ऑप्शन में मिल जाएगा। खैर ऑप्शन सी में है, ऑप्शन सी आपको याद नहीं रखना है, इन्हें आपको याद रखना है। अब इनको दोस्तों यहाँ पर आपको मिलाना है। Century pulp and paper board mill Lal Kuan में है, बिल्कुल सही है। Bharat heavy electrical limited Ranipur, BHEL Ranipur में है, हिंदुस्तान मशीन टूल्स रानीबाग में है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कोटद्वार में। दोस्तों ये सभी के सभी सही हैं, बिल्कुल क्रम वाइज है। अगला प्रश्न है यहाँ पर हमारा, देहरादून में सर्वे ऑफ इंडिया भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना हुई थी दोस्तों, ये हुई थी सत्रह सौ सड़सठ में। तो देखिए दोस्तों हमने 20 मिनट से भी पहले 104 प्रश्न पर हम पहुंच गए हैं, इसी तरह से जल्दी जल्दी हम चल रहे हैं। उत्तराखंड में असिंचित उपजाऊ भूमि कहलाती है तो उपराऊ अव्वल। उत्तराखंड राज्य के कितने जिलों की सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा से मिलती है दोस्तों? बिल्कुल आसान है, उत्तरकाशी, उत्तरकाशी के बाद चमोली, चमोली के बाद पिथौरागढ़, पिथौरागढ़ के बाद चंपावत, चंपावत के बाद उधम सिंह नगर। बिल्कुल आसान। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में कोटद्वार, रामनगर, टनकपुर, पेटी पट्टी में कौन सी जलवायु दशाएं विद्यमान है? उपोष्ण। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल के अनुसार उत्तराखंड के जनपदों का आरोही क्रम। चंपावत का दोस्तों सत्रह सौ छियासठ है, रुद्रप्रयाग उन्नीस सौ चौरासी, बागेश्वर बाईस छियालीस। तो यही होगा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी। टिहरी रियासत नरेश नरेंद्र टिहरी रियासत नरेश भवानी शाह द्वारा जंगलों के कटान का ठेका किस अधिकारी को दिया गया था? विल्सन को दिया था। ये फ्रेडरिक विल्सन, पहाड़ी विल्सन। कत्यूरी नरेशों की राजधानी थी दोस्तों कार्तिकेयपुर थी। टिहरी रियासत का भारतीय संघ मिला एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास, बार बार आता एग्जाम में।
लघु हिमालय व शिवालिक श्रेणी के मध्य कौन सी भ्रंश रेखा है दोस्तों? मुख्य भ्रंश रेखा है, याद रखिएगा। कुमाऊं में चंद वंश का संस्थापक दोस्तों सोमचंद, ये आपको याद रखना है। गढ़वाल में पंवार वंश का संस्थापक दोस्तों ये अजय पाल नहीं करना है, कनकपाल, अजय पाल दोस्तों, अजय पाल को माना है राहुल सांकृत्यायन ने, तो कनकपाल आपको मारना है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 की भारतीय जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य का जनसंख्या घनत्व एक सौ नवासी, भारत का भी आया था, उत्तराखंड के, उत्तराखंड का भी आया, भारत का तीन सौ बयासी, तो दोनों आपको याद रखने हैं। अल्मोड़ा जनपद में झिरौली प्रसिद्ध है दोस्तों, मैग्नेसाइट के लिए है, अल्मोड़ा और बागेश्वर की सीमा पर है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की सर्वाधिक प्राचीन ज्ञात जाति नस्ल है दोस्तों, यह कोल, कोल। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड विधानसभा के लिए मनोनीत सदस्य संबंधित होता है एंग्लो इंडियन समुदाय से, लेकिन दोस्तों अब एक सौ चारवें संविधान संशोधन के बाद दोस्तों इसे समाप्त कर दिया गया। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक लोकसभा में कब रखा गया? तो एक अगस्त 2000 को रखा गया था। उत्तराखंड राज्य की घोषणा के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे दोस्तों? ये थे अटल बिहारी वाजपेयी, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छियानबे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से उत्तराखंड के किस जनपद में बीच बचाओ आंदोलन की शुरुआत हुई? टिहरी गढ़वाल में उन्नीस सौ सतासी में हुई थी, विजय जड़धारी। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसने कहा कि भारतीय संविधान वकीलों के लिए स्वर्ग है? तो ये कहा था आइवर जेनिंग्स ने। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण रिपीट होगा। संविधान सभा की मौलिक अधिकार उप समिति के अध्यक्ष बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण दोस्तों जेबी कृपलानी थे, याद रखेगा, छपेगा प्रश्न। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को संविधान में शामिल करने का सुझाव किसने दिया था? बी एन राव ने दिया था, तो याद रखेगा राज्य के नीति निदेशक तत्वों को संविधान में शामिल करने का सुझाव बी एन राव। भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त सुकुमार सेन, बार बार रिपीट होता है प्रश्न। प्रधानमंत्री कार्यालय को विभाग का दर्जा किस वर्ष में दिया गया? उन्नीस सौ इकसठ में। समान नागरिक संहिता अनुच्छेद चौवालीस, ग्राम पंचायतों का गठन अनुच्छेद चालीस, दोनों याद रखिए। समान नागरिक संहिता अनुच्छेद चौवालीस बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण, रिपीट होता है बार बार। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत न्यायिक पुनरीक्षण का प्रावधान किया गया? अनुच्छेद तेरह में। ग्राम सभा का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया? अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के बी में। बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, एग्जाम में बनेगा। अगला प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल को राज्य मंत्रिमंडल से उसके विनिर्णयों की सूचना प्राप्त करने का अधिकार है? अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण एग्जाम में बनेगा। अंतर्राज्यीय परिषद को उन्नीस सौ नब्बे में किस आयोग की सिफारिश पर स्थापित किया गया था? सरकारी आयोग। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, अट्ठाईस मई उन्नीस सौ नब्बे। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अधिकार विदेशियों के लिए भारतीय संविधान में प्रदान किए गए हैं? शोषण के विरुद्ध अधिकार बिल्कुल है, जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार ये भी है, कानून के समक्ष समता का अधिकार ये भी है, उपरोक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी।
संविधान के अनुसार राज्य विधानमंडल के उच्च सदन को कौन स्थापित अथवा निरस्त कर सकता है? तो संसद के पास ये अधिकार है। अगला प्रश्न है, निम्न में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति पर लगाए जाने वाले महाभियोग प्रक्रिया से संबंधित है? अनुच्छेद इकसठ, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। अनुच्छेद 280 में दोस्तों वित्त आयोग है, तो ये आपको याद रखना। पिछड़ा वर्ग आयोग दोस्तों 338 के बी में, राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग दोस्तों 338 के बी में है, और निर्वाचन आयोग 324 में, मानवाधिकार दोस्तों संविधान में नहीं मिलेगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची दल बदल विरोधी अधिनियम के प्रावधानों से संबंधित है? तो ये हो जाएगा दोस्तों दसवीं अनुसूची, तो ये आपको याद रखना है। भारत की संचित निधि का संरक्षक कौन होता है? तो संसद होती है, याद रखना है। अनुमान समिति का कार्यकाल दोस्तों एक वर्ष होता है, याद रखेगा। उपाधियों का अंत दोस्तों यह है अनुच्छेद 18 में, लोक नियोजन में अवसर की क्षमता अनुच्छेद 16, अस्पृश्यता का अंत अनुच्छेद 17, ये आपको याद रखना है। वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनुच्छेद 19। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से अनुच्छेदों को स्वर्ण त्रिभुज कहा जाता है। अनुच्छेद 14, 19, 21 बहुत ज़्यादा दोस्तों महत्वपूर्ण है। अनुच्छेद 14, 19, 21 इनको कहा जाता है स्वर्ण त्रिभुज। रिपीट हो सकता है दोस्तों प्रश्न। सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, डॉस हो जाएगा इसका सही उत्तर। कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है? तो कंपाइलर हो जाएगा इसका सही उत्तर। अब कंप्यूटर के लगातार प्रश्न यहाँ पर देखने को मिलेंगे। वह सॉफ्टवेयर जो आपको वेब पेज दिखाता है उसे कहते हैं वेब ब्राउजर कहते हैं। लार के पाचन में दोस्तों स्टार्च जो होती है सहायक होती है। दोस्तों इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। बाकी आगे बढ़ते हैं, साइंस से ये आप फिलहाल हमारे एग्जाम में इनमें कमी देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न है, जल जीवन मिशन कब शुरू हुआ था दोस्तों? ये हुआ था अगस्त 2019 में। संवाद 2.0 किससे संबंधित है? मानसिक स्वास्थ्य से। समग्र शिक्षा स्कीम दोस्तों ये है विद्यालय शिक्षा से, ये आपको याद रखना है। 20 सितंबर 2021 को कनाडा का तीसरी बार प्रधानमंत्री कौन बना है? जस्टिन ट्रूडो। अब दोस्तों ये भी आपको याद रखना है कि श्रीलंका में पीएम कौन है, राष्ट्रपति कौन है, नेपाल में कौन है, भूटान में, बाकी और भी जैसे और भी देशों का आपको ये याद रख लेना है। इस तरह से कुछ मेन मेन है जैसे ऑस्ट्रेलिया के कौन है, यूक्रेन के कौन है, इस तरह से आपको देख लेना है। गुजरात के सत्रहवें मुख्यमंत्री दोस्तों भूपेंद्र पटेल, भारत के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री और राज्यपाल, इनको भी आपको देख लेना है। पंजाब के राज्यपाल दोस्तों ये हैं बनवारी लाल पुरोहित, ये भी आपको याद रखना है। सीएम है भगवती सॉरी भगवंत मान, तो ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, भारतीय वायुसेना का नया अध्यक्ष दोस्तों बनाया गया विवेक राम चौधरी, बनेगा एग्जाम में, याद रखेगा। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? सरदार इकबाल सिंह लालपुरा को, याद रखेगा। सीमा सड़क संगठन बीआरओ, बीआरओ दोस्तों स्थापना हुई थी 1960 में, ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में विश्व की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क बनाई? तो लद्दाख में, याद रखेगा।
भारत और सऊदी अरबिया के मध्य अब तक पहली बार हुआ सैन्य अभ्यास का नाम दोस्तों बताना है, अल मोहम्मद अल हिंदी 2021। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार ने किस स्थान पर भारतीय विरासत संस्थान स्थापित करने का निर्णय लिया है? नोएडा में, याद रखिएगा। सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म अवार्ड के लिए किस हिंदी फिल्म को बेस्ट हिंदी फिल्म घोषित किया गया? छिछोरे। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर हमारा ज़्यादा प्रश्न नहीं है, अब तीन ही प्रश्न बचे मात्र। किस देश ने विश्व की सबसे बड़ी कार्बन ट्रेडिंग मार्केट आरंभ की है? चीन ने। भारत में कितनी भाषाओं को प्राचीन दर्जा प्राप्त है? छह हैं। नौरोज क्या है दोस्तों? एक पारसी नववर्ष है, तो ये आपको याद रखना है। दोस्तों ये इसमें हमने देख लिया लगभग 200 क्वेश्चन को, 200 तो नहीं देखे फिलहाल, 150 क्वेश्चन दोस्तों हमने यहाँ पर देख लिया है 30 मिनट से भी कम समय में। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न, बाकी मिलेंगे बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। Thank you friend, thank you so much. अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और तैयारी करते रहिए।